तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट रूल सर्वाइवल। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारा सोशल सर्वर चल रहा है और अब लास्ट का टाइम आ चुका है गाइस, अब वक्त है बेच लेने का। तो तैयारी तो पूरी है गाइस, और साथ ही साथ अब देख लो कि टीममेट में कौन बचा हुआ है हमारे साथ में। मैं हूँ और पापा जी है बस। तो भाई देखो अंदाजे से तो ये लग रहा है कि हम दोनों की बेच पक्की है। हालांकि मैं बेच के लिए नहीं खेलता, लेकिन इस सर्वर में मुझे ऐसा लगा कि यार मैं बेच ले सकता हूँ, तो इसलिए अगर मिल जाएगी तो ले लेंगे यार, ठीक है ना। तो अभी गाइस मैं एक बात बताऊँ आप सभी को कि यहाँ पे हमने दो बार बेस रेड कर दिया, बिल्कुल इसी जगह, सेम इसी जगह पर। मुझे मतलब पता ही नहीं है गाइस कि इस सर्वर में इस जगह को कोई मतलब बंदा खरीद लिया क्या यार। मतलब यहाँ पे एक बार लकड़ी का बेस मिला, मैंने बताया था आप सभी को। फिर उसके बाद में एक बार मिला टाइटेनियम का बेस, उसको हमने रेड कर दिया था। एक बार स्टोन का बेस मिला था, उसको भी रेड कर दिया था शायद हमने, मुझे याद नहीं। लेकिन अब फिर से सर्वर के लास्ट में यहाँ पे टाइटेनियम का बेस खड़ा हो गया। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा यार कि मतलब जगह भी वही, सब कुछ वही, और वहाँ पे बेस खड़ा हो जाता है, कभी लकड़ी का, कभी स्टोन का, कभी टाइटेनियम का, कभी स्टील का। यार आखिर ये बनाने वाला है कौन? और मतलब यार दो तीन घंटे पहले देखेंगे बेस का नाम तक नहीं रहेगा, और दो तीन घंटे बाद में यहाँ पे टाइटेनियम का बेस आ जाता है। ये जो सीक्रेट है ना गाइस, ये मुझे पता नहीं चल रहा है। मैं इस सीक्रेट का पता करना ही चाहता हूँ यार, लेकिन अभी तक तो कुछ पता चला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मुझे आसपास में कोई एनिमी भी दिखाई नहीं देता है। और बनाने वाला यहीं पे आके बेस क्यों बनाएगा यार, ये भी एक बात है। चलो छोड़ो यार, इस बेस को रेड तो करना था। अब अपने को क्या है कि थोड़ी और टाइटेनियम मिल जाएगी। वैसे हमें कमी नहीं है, लेकिन फिर भी बेस टाइटेनियम का है तो टाइटेनियम तो मिलेगी ही, अपना तो फ़ायदा ही है। और फिर देखो बेस ही नहीं मिल रहे थे तो हम तो बोर हो रहे थे, तो रेड तो चाहिए थी ना हमें, तो इसलिए हम लोगों ने सोचा कि चलो अच्छा है यार, कोई तो बंदा है जो हमारे लिए बेस बना देता है। शुरुआत में जब इस सर्वर में यहाँ पे बेस बना था, बहुत नॉर्मल बेस बना था, फिर उसके बाद में थोड़ी सी कैनन वैनन लगा के बना था। और इस बार भाई पूरे कैनन ही कैनन भरी हुई है पूरे बेस में। मुझे तो ऐसा लग रहा है, देख लो नीचे का जो फ्लोर है ना उसमें काफ़ी कैनन लगी हुई है। इस बार फ्लोटिंग डिवाइस नहीं लगा है बनाने वाले ने यार, कुछ वो टेस्ट करना चाह रहा है हमें यार, ऐसा लग रहा है मुझे तो। ओके, तो यहाँ पे अभी पूरी तरह से क्लियर हो चुका है मामला। और इस जगह पे डोर है गाइस, ऊपर जाने के लिए होगा ये डोर, क्योंकि ये बेस कुछ फ्लोर का बना हुआ है। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ सी फोर। गाइस अब मैं है ना मतलब बिना गिनती के ही बॉम्ब लगाने वाला हूँ इस बेस में, या फिर इससे आगे जो भी बेस मिलेंगे उनमें, क्योंकि मुझे पता है कि अब सर्वर ख़त्म होने का टाइम आ गया, या तो बेच मिल जाएगी, और अगर ना मिली तो भी भाई अब देखो बॉम्ब अपने पास में इतने ज़्यादा है तो इन्हें थोड़ा सा मतलब मज़े लेकर यार ख़त्म ही करते हैं। वैसे तो ये पूरे ख़त्म नहीं होंगे यार, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि मैंने कुछ ज़्यादा ही बॉम्ब बना दिए हैं।
ओके तो यहाँ पे रूफ नहीं तोड़नी है गाइस, मैं अभी ऊपर का डोर तोड़ूंगा। ओके पापा जी ने तोड़ दिया, लेकिन ऊपर की साइड में कैनन लगी हुई है यार। यहाँ पे लगाता हूँ गाइस बॉम्ब, है ना, तो इसके डैमेज से कैनन टूट जाएगी। चलो तो भाई अभी कुछ इस तरह से कैनन टूट जाएगी बेस में, और मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ गाइस। ये लो, सारी की सारी कैनन ऑन है, मतलब इनमें एमओ है और काफ़ी ज़्यादा कैनन है यार। यार इतनी भी लगाने की ज़रूरत तो नहीं थी बंदे को। चलो भाई तो मैंने अपनी हेल्थ बढ़ा ली है गाइस, और मैं बॉम्ब लगाने की कोशिश करूँगा। चलो भाई मैं फिनिश ही हो गया। वैसे तो मुझे लग रहा था कि मैं नॉक हो जाऊंगा, लेकिन फिनिश हुआ हूँ। तो गाइस इस बेस को जिसने बनाया है ना, मैं बता दूं, मैं उसकी कैनन से किल हुआ हूं और नाम आया है पीजी सौ। मतलब कि जो बनाने वाला इस बेस को है ना, आ, उसने मेरा जो मेरी जो आईडी है ये वाली, इससे नाम कॉपी किया है। PG nine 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 मेरी आईडी है और वो पीजी सौ है। चलो अच्छी बात है यार, लेकिन मुझे जानने वाला बनाया है ये बेस, इतना तो मुझे पता चल गया है। मतलब कि कोई अपना या तो फैन है गाइस, है ना, या फिर अपना कोई सब्सक्राइबर है जिसने ये बेस बना के और तीन चार बार बना के वो मेरे साथ में प्रैंक कर रहा है यार, मजाक कर रहा है कि देखे पीजी भाई कैसे रेड करेंगे, ट्राई करते हैं। तो हर तरह का बेस बना बना के ट्राई करवा रहा है वो। अब यार देखो हम तो वैसे भी बोर हो रहे थे, तो हम तो रेड पूरी कंप्लीट करके ही जाएंगे। अब मुझे भाई कहानी समझ में आ गई है। चलो थोड़ा बहुत मैंने अंदाज़ा लगाया तब जाके कहानी समझ में आई है, नहीं तो यार ऐसे तो नहीं हो सकता, क्योंकि यार जो मेरा फैन रहेगा ना उसने इतना ज़रूर पता किया है कि पीजी भाई का बेस उधर की साइड में है। हम हमेशा वहीं पे बेस बनाते हैं, इस सर्वर में दो बार बेस बना उधर ही बना है। तो वो बंदा इसी जगह को फिक्स कर रखा है कि भाई पीजी भाई को ये बेस हंड्रेड परसेंट मिलेगा और वो रेड भी करेंगे। अभी भी कैनन लगी हुई है यार, चलो तोड़ते हैं बजूका से गाइस। बस कैबिनेट मिल जाए यार, पता नहीं कैबिनेट किधर ठूस दी होगी यार। अब रेड करके मैं बताना चाहता हूँ कि हाँ भाई मैं इस बेस को भी रेड कर सकता हूँ। अरे भाई नॉक हो गए, पापा जी तो एक ही जगह खड़ा हो गया। एक मिनट, रिवाइव मिलेगा भाई। पापा जी, पापा जी अपनी गर्लफ्रेंड से बात तो नहीं करने लग गए कहीं? ओके चलो यार होश में आ गए। हो भी सकता है यार बात कर रहे हो, चैट वेट कर रहे हो, आ, क्योंकि वैलेंटाइन डे भी आ रहा है यार। मेरे तो कोई गर्लफ्रेंड नहीं है वैसे यार, लेकिन पापा जी की हो सकती है। पूछा नहीं मैंने यार, देखो पूछ के देखेंगे। चैटिंग और सेटिंग दोनों बात बड़ी गड़बड़ कर देती है रेड करने में। एक मिनट, मुझे अपनी हेल्थ बढ़ा लेने दो यार पहले। पापा जी अभी पक्का अपनी गर्लफ्रेंड के ख्यालों में ज़रूर खो गए हैं, मुझे ऐसा लग रहा है अब तो। पक्का क्या यार, मतलब हाँ हंड्रेड परसेंट। चलो मैं ही तोड़ता हूँ यार कैनन को, अब तो एक ही रह गई यार गाइस। चलो हो जाएगा काम, आप चैट वैट करके आओ आराम से पापा जी।
मैं थोड़ी सी बैंडेज बना लेता हूँ क्योंकि मेरे पास में अब मेड किट ख़त्म हो गए हैं यार गाइस, बहुत बार लगा ली है मैंने। चलो भाई तो अब तो हेल्थ धीरे धीरे बढ़ेगी यार, क्योंकि अब तो बैंडेज लगा रहा हूँ मैं, सस्ता माल लगा रहा हूँ। ओके चलो पापा जी को होश आ गया, चैट वैट ख़त्म हो गई दिखती है यार शायद। वैसे यहाँ पे कोई आता तो है नहीं बंदा, जब हम लोग रेड करते हैं तो ऑफलाइन रेड ही रहती है। और इस बेस में अभी तक तो कोई बंदा मिला नहीं है मुझे, अगर मिल जाए तो पता चल जाएगा भाई किसने बनाया था ये बेस। अब मैं तो भाई एक ही जगह खड़ा हूँ यार, पापा जी रेड कर रहे हैं लेकिन मैं किसी से चैट नहीं कर रहा हूँ। ओके वो तो आप लोगों को दिखाई दे ही रहा है। पापा जी लगातार बजूका पे बजूका चलाए जा रहे हैं और मैं अपनी हेल्थ बढ़ाए जा रहा हूँ। तो लो हम लोग आ गए ऊपर वाले फ्लोर में। अब कहाँ पे चले यार गाइस? ओके इधर की साइड में डोर है, इस डोर को तोड़ के देखते हैं गाइस। वैसे मुझे लग रहा है कि यार कैबिनेट नीचे के फ्लोर में होगी या फिर उससे ऊपर वाले, इस वाले फ्लोर में होगी। ज़्यादा ऊपर तो होने से रही। इस रूफ के नीचे भी हो तो सकती है यार। यहाँ पे भी डोर आ गया। ओके इसको भी तोड़ के देख लेते हैं एक बार। ओके गाइस तो मैं धीरे धीरे अपनी हेल्थ भी बढ़ा लेता हूँ यार, और बाकी डोर तो टूट ही गया होगा, नहीं टूटा तो पापा जी तोड़ देंगे अब। ओके लगा दिया बॉम्ब। साइक्लोनाइट है पापा जी के पास में, टेंशन वाली बात नहीं है, एक बार में टूट जाएगा डोर यार। चलो देखने दो ऊपर क्या है। ऊपर भी कैनन लगी हुई है गाइस। यार कहाँ पे हो सकती है कैबिनेट, समझ में नहीं आ रही बात। ये क्या बना रखा है भाई बंदे ने इधर की साइड में? अच्छा ये तो यार नीचे जाने का रास्ता है और ये ऊपर जाने का रास्ता है। ऊपर तो जाते ही हेल्थ जा रही है यार गाइस। चलो तो रिवाइव मिल चुका है और मेड किट भी दे दिए है पापा जी ने। ये हमें रेड से मिले थे गाइस, ये तो आप लोगों को पता ही है। और बाकी पापा जी कॉइन्स वॉइन्स लगा के और अच्छे खासे मेड किट ले रखे हैं। पापा जी का वैसे तो बेस है यार कहीं ना कहीं पे सीक्रेट, ये लेकर आते हैं वहाँ से साइक्लोनाइट बना बना के। एक काम करते हैं गाइस, जैसे हमने पहले एक फार्मूला लगाया था वैसे ही यहाँ पे भी लगाने वाला हूँ मैं। मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ बॉम्ब ऊपर की साइड में। अब एक साथ चार पांच कैनन टूट जाएगी। चलो तो देखते हैं भाई। हाँ आगे आगे की रह गई गाइस, एक मिनट रुकिए जरा। यहाँ से तोड़ दी सीलिंग पापा जी ने। और गाइस मुझे लग रहा है जहाँ तक चांस है कैबिनेट इसके अंदर है।
अच्छा हुआ यहाँ से सीलिंग टूट गई, अब मुझे अंदाज़ा आ गया थोड़ा बहुत। चलो डोर तोड़ के एक बार देख लेते हैं। मतलब आप लोग देखो ना यार गाइस कि पूरा का पूरा हिस्सा खाली है, उसमें कैनन लगी हुई है और बस ये एक ही जगह बंद है, इसमें से कोई रास्ता भी नहीं है। तो यहीं पे कैबिनेट हो सकती है यार, चांस तो यही है, बाकी अभी पता चल जाएगा। चलो डोर पे बॉम्ब और लगा दिया है मैंने। तो ये लो गाइस यार, जैसे ही कैबिनेट दिखाई दी पापा जी ने कैबिनेट तोड़ दिए बजू का चला के, और सही साइड से तोड़ी है यार मैंने कैबिनेट भी। ये लो तो कैबिनेट लगा दिए। ऊपर की साइड में रूफ लगी हुई थी, अगर इधर की साइड से तोड़ते हैं ना वाल की साइड से, तो हमें रूफ भी तोड़नी पड़ती, और अगर साइड से तोड़ते तो सीधी डायरेक्ट कैबिनेट टूट सकती थी। तो ये देखो यहाँ पे हमें स्टील और टाइटेनियम मिल चुकी है गाइस। वैसे ज़रूरत तो नहीं है हमें टाइटेनियम की, फिलहाल अभी ये बेस तोड़ देते हैं गाइस। चलो यार अब जो भी है, मतलब कोई अगर मेरा फ़ैन है तो अब तो वो बेस नहीं बनाएगा, क्योंकि अब तो सर्वर का लास्ट टाइम आ गया है। वैसे ये जगह बुक है यार, यहाँ पे बार बार में बेस बन जाता है गाइस। बढ़िया बेस है यार गाइस वैसे तो। ओके चलो यार गाइस पहले ये बेस पूरा तोड़ते हैं। और मैं एक बात बताऊं, मैं मतलब देख रहा हूं कि इस सर्वर में कुछ नए बंदे भी मुझे दिखाई दे रहे हैं। मतलब जैसे जैसे सर्वर के ख़त्म होने का टाइम आ रहा है ना, वैसे वैसे नए बंदे भी उतर रहे हैं सर्वर में। कुछ तो चले गए रेड करवा के खुद का बेस, लेकिन कुछ अभी भी नए आ रहे हैं। एक बंदा कल भी आया था, मैंने वीडियो में बताया था ना, लेकिन उसका बेस मैंने रेड किया था, फिर उसने मुझे किल कर दिया था, लेकिन फिर वो बाद में अपना बेस तोड़ के चला गया। ओके ये तो अपनी ही लूट है यार गाइस। ओके चलते हैं, कचरा था वो तो। तो गाइस ये रेड हो चुकी है समाप्त, और अब बाकी हम लोग फ्री है, कोई बेस तो है नहीं नज़र में। तो दोस्तों काफ़ी टाइम बाद में मतलब मैं दोबारा ऑन आया, उस टाइम तो मैं ऑफलाइन हो गया था। फिर उसके बाद में मैं मतलब ऐसे ही रोबोट लेकर घूम रहा था, तब मुझे दिखाई दिया एक बेस, और जब मैं उस बेस के पास में गया तो वहाँ पे रेड चल रही थी, और रेड करने वाले थे चाइनीज। तो गाइस कुछ भी कहो लेकिन इनको तो भगाना पड़ेगा यार, ये है ना बेच लेने में दिक्कत कर देंगे। देखो पहले तो बात इंडियन की चल रही थी, इंडियन तो आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी संभाल लेंगे, लेकिन चाइनीज को संभालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है भाई। देखो मुझे भी थोड़ा सा डर लगता है उनसे, हाई डिवाइस रहता है यार, और अपना तो आप जानते ही हो यार कितना घटिया है मोबाइल। तो तो अभी मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, ये लोग भी रोबोट लेकर आए हैं गाइस। ये देखो यहाँ पे रोबोट अंदर ही ले गए बेस के। तो भाई कुछ भी कहो ये तो जंपर है गाइस, है ना, लेकिन मैं ऐसी बात नहीं बोलूँगा जिससे मेरी खुद की हंसी उड़ जाए। जैसे लोग बाग बोलते हैं कि यार लास्ट में आए हैं, मेरे सर्वर में कुछ भाई लोग बोलते हैं कि भाई जंपर आ गए इनको किक करो, तो मैं अपने दोस्त को ये नहीं बोलूँगा कि इनको किक करो, इनसे फाइट लेंगे और इनको भगाएंगे गाइस, क्योंकि ये दो ही है, तो हम भी दो है और ये भी दो है।
पापा जी अभी तो ऑफलाइन है गाइस, लेकिन पापा जी आ जाएगा, मैं बुलाऊंगा तो ऑनलाइन। अभी तो मैं ऐसे ही टाइम पास कर रहा हूँ यार गाइस। इनका बेस पता करना पड़ेगा, भगाना पड़ेगा इनका बेस रेड करके इनको। अब गाइस देखो, हमने एक बात सोची थी, इस बेस में बेच थी तो हमने ये बेस देखा तो नहीं था, लेकिन बेच की लोकेशन हमें दिखाई देती थी अब हमारे बेस से। तो हम लोग सोच रहे थे कि यार बाद में रेड कर देंगे और ले लेंगे बेच, छोटा मोटा ही बेस होगा। तो बेस तो छोटा ही है यार, ज़्यादा बड़ा नहीं है। लेकिन चाइनीज अगर बेच ले गए ना खुद के बेस में तो दिक्कत हो जाएगी गाइस। ये देख लो आप लोग। दोस्तों मैंने देखो रोबोट से तो काफ़ी कोशिश कर ली, लेकिन वो दोनों ही नॉक नहीं हुए। तो उसके बाद में मैं अपने बेस पे आया, सारी तैयारी ली मैंने, जैसे कि आर्मर, गन, बजूका, और पापा जी भी उस टाइम तक ऑन आ चुका था। तो हम दोनों आए यहाँ पे फाइट लेने के लिए इनसे। यार एक तो मेरे पास में बैंडेज है यार, इससे बहुत ही धीरे धीरे हेल्थ बढ़ती है गाइस। पापा जी बैठा हुआ है क्योंकि अभी मैं नॉक हो गया था फाइट लेते लेते। चलो गाइस हमें काफ़ी सारी लूट तो मिली है इनसे। अब मैं एक बार अपनी हेल्थ बढ़ा लेता हूँ, बाकी हमारी नज़र बंदों पर भी है। ये पेटी देखो, इस पेटी में भी लूट थी यार गाइस। चलो तो यहाँ पे आर्मर नहीं मिली मुझे यार, लेकिन मेड किट तो मिल गए। अब एक बार में हेल्थ बढ़ जाएगी अपनी, और इसमें देखते हैं इसमें क्या क्या है। चलो अभी तो सब कुछ उठा लेते हैं। बॉम्ब मिल गए गाइस, बेच भी यहीं पर ही पड़ी है। अब मैं एक बात बताऊं गाइस, यहाँ पे हम दोनों आए थे ना, तो हम बिना रोबोट के आए थे, और मतलब मैं नॉक हो गया था, तो पापा जी ने उस बंदे को किल तो कर दिया, तो उसी की लूट मिली है हमें ये। वो जो चाइनीज थे, मतलब वो रेड करके बेच तो निकाल लिए थे, लेकिन फिर उनको हम दिखाई दे गए तो वो हमें किल करने के चक्कर में लग गए, और उसी चक्कर में वो खुद किल हो गए। लेकिन अभी वो वापस आएंगे क्योंकि बेच का मामला है ना। तो चलो आर्मर मिल गई टाइटेनियम की। यहाँ पे चारकोल भी पड़ा है गाइस, चलो उसको तो रहने दो। तो सर्वर के लास्ट में आप लोग देख सकते हैं कि बेच अपने बैग में आ चुकी है फिर से। मतलब बेच इस बार यही चाहती है कि रहूँगी तो तुम्हारे ही बेस में। तभी तो देख लो हम लोग चाइनीज पर भी भारी पड़ रहे हैं गाइस। ये हुआ क्या यार एकदम से, ये लो नेट ही चलना बंद हो गया गाइस। ओके गाइस, तो अभी मैंने नेट सही किया है अपना, और यहाँ पे ये आ रहा था चाइनीज। अब तो भाई ये एसएमजी लेकर आने लग गया है जो फ्री में मिल रही है। अब ये लोग थोड़ी देर आएंगे मुझे पता है, मतलब ये कोशिश करेंगे हमें किल करने की, लेकिन इनके पास में अब गन एसएमजी रह गई है जो फ्री में मिलती है।
चलो ध्यान रखते हैं थोड़ा सा यार। और अब तो बेच सीधी जाके अपने बेस में ही रहेगी, लेकिन अभी तक भी लगभग पचास घंटे बाकी है यार सर्वर को ख़त्म होने में। अभी मैं अगर गाइस बेच रख दूँ अपने बेस में तो रेड हो सकता है क्या यार, क्या लगता है आपको? मुझे तो लग रहा है कि रेड हो जाएगा यार, अभी तक बंदे उतर रहे हैं सर्वर में। यहाँ पे फार्मिंग पड़ी हुई है काफ़ी सारी। ओके आ गई, सब कुछ ले लिया मैं, और यहाँ से भी उठा लेता हूँ यार जो कुछ मिला। अब क्लियर है मामला, अब कोई नहीं है आसपास। चलो तो गाइस ये लोग रोबोट से आए थे ना, रोबोट भी फोड़ देंगे इनके, अभी बाद में चलेंगे यार। तो दोस्तों मैं एक बार तो रोबोट के पास में आया और उस पर फायर किया ना तो डैमेज ही नहीं निकला। फिर मैंने सोचा कि यार चक्कर क्या हो रहा है, बाद में पता चला कि नेट चलना बंद हो गया था। फिर लॉबी में जाके आया हूँ वापस यार। चलो तो अभी डैमेज तो निकल रहा है, लेकिन रोबोट को फोड़ने में काफ़ी टाइम लग जाएगा यार। इस काम में लगा रहा ना तो बंदा मुझे कोई भी किल करके चला जाएगा। चलो ध्यान चारों तरफ ही रखते हैं। ओके इधर से कोई फायर किया है, वो छुप रहा गाइस, देखो वो रहा, बजूका चला दी उसने यार, ये तो नॉक ही कर दिया गाइस। चलो तो फिनिश करेगा ये मुझे, मुझे पता है यार। तो ये वही चाइनीज है गाइस, आप लोग देख सकते हैं जो अभी रेड कर रहा था बेस। एक मिनट बाकी अभी आपको पता चल ही जाएगा। और तेरी ये तो एम सेवन सिक्स टू ले भी आए यार गाइस, मतलब कि इनका बेस आसपास में ही है कहीं पर। सब कुछ छूट गया बेच वेच, लेकिन वापस मिलेगी, टेंशन वाली बात नहीं है। हमारा भी बेस पास में ही है गाइस, तो हम लोग वापस जाएंगे वहां पे। बाजी अपने हाथ में है, टेंशन वाली बात नहीं है, इनको तो भगा के रहेंगे इस सर्वर से। यार गाइस क्या करें, कभी नेट चलना बंद हो जाता है तो कभी एम काम नहीं करता, मतलब फ़ोन ही इतना अच्छा नहीं है ना, यह है बात। अगर अच्छा डिवाइस हो तो यार सब कुछ हो सकता है। यहाँ पे एम ही नहीं चलता, ये देखो। ओके चलो तेरह का डैमेज निकला है, हेडशॉट पड़ा है उसके, बट वो नॉक नहीं हुआ बंदा। ओके तो चाइनीज को पापा जी ने लपेट लिया। अब चलते हैं गाइस, पापा जी मस्त आदमी है यार। तो अभी मैं पानी पार करके इधर की साइड में आ चुका हूँ। देखो यहाँ पे सारी लूट पड़ी हुई है गाइस, और ये सारी लूट मैं उठा लेता हूँ। अपनी जो बेच वेच वो सब कुछ छूटा था ना, वो यहीं पे छूटा था, ठीक है। तो वो सब कुछ मैं देखता हूँ एक बार, यहीं पर ही होगी यार। बंदा आ गया फिर से, एक मिनट कहाँ पे है इसको नॉक तो कर दिया यार गाइस पापा जी ने। मेरा तो इंटरनेट पहले ही आगे पीछे हो जाता है कि भाई ये फाइट लेने वाला है तो इसका तो करो। ओके पीछे की साइड से बंदा आ गया, पापा जी को नॉक कर दिया गाइस उसने। चलो तो इसको मैंने नॉक कर दिया, पापा जी को रिवाइव दे देता हूँ मैं। तो गाइस अब ये लोग बार बार में आते रहेंगे तो इसलिए हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ से लूट लेकर निकल जाते हैं। लेकिन पहले लूट उठाएंगे यार, लूट बड़ी मस्त थी यहाँ पे, और साथ ही साथ बेच भी यहीं पर ही पड़ी हुई है, तो बेच मिल जाए और बाकी लूट ले लेते हैं। इसी पेटी में होगी यार मेरे अंदाज से, आ, देखते हैं। इसमें नहीं है यार, तो यहाँ पे होगी। ये मेरी लूट है यार शायद, मुझे ऐसा लग रहा है। ओके बॉम्ब मिल गए और ये रही बेच गाइस। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि बेच का क्या करूँ यार, अभी तो देख लो आप लोग कि पचास घंटे के आसपास में सर्वर में टाइम है, तो अभी बेच ले जाके रख लूँगा ना तो रेड हो जाएगी बेस पर। वो फिर से आ गया। पहले इंटरनेट चेक करना पड़ता है गाइस कि चल भी रहा है या नहीं चल रहा। चलो अभी तो चल ही रहा है यार गाइस ठीक से। तो काफ़ी लूट मैंने उठा ली है, बाकी अभी तक भी बची हुई है थोड़ी सी, वो भी देख लेते हैं अभी। ये देखो यहाँ पे आर्मर पड़ी हुई है गाइस काफ़ी सारी। चलो अभी तो मैं सब कुछ ले लेता हूँ गाइस, फिर उसके बाद बाद में बेकार लूट फेंक देंगे, क्योंकि अपने भी मतलब स्टोरेज इतने ज़्यादा नहीं लग सकते हैं, लिमिट आ रखी है बेस में। मतलब अपने बेस में लगभग चार या पाँच लार्ज स्टोरेज लग सकते हैं यार, चार पाँच ही होंगे, उससे ज़्यादा मैं लगा नहीं सकता हूँ क्योंकि लिमिट आ जाती है। तो ये लूट मैं नहीं उठा पा रहा हूँ क्योंकि ये फाउंडेशन के नीचे है। वो देखो वो आ गया ग्लाइडर से। अरे अब बाजी हाथ में है भाई, ये ऑफलाइन हो गया। ओके चलो हार गए सर्वर, ऑफलाइन हो गया गाइस लड़ते लड़ते बेचारा, उसको लग गया कि अब यार कुछ ही नहीं हो सकता। चलो अच्छा है गाइस, देखो ये वक्त रहते समझ गया, आ, नहीं तो फिर उसके बाद बेस का पता करके बेस रेड करते हम, ऑफलाइन या ऑनलाइन वो तो देख लेते हैं। पापा जी भी ऑफ हो गया, स्टोरी ख़त्म, कहानी ख़त्म। तो हाँ मैं बोल रहा था गाइस कि यहाँ पे काफ़ी सारी लूट पड़ी हुई है, लेकिन मैं इसको ले नहीं पा रहा हूँ, तो यहाँ पे मुझे कैबिनेट लगानी पड़ेगी। एक काम करते हैं, यहाँ पे एक फाउंडेशन लगा देता हूँ, इस पे लगा देते हैं कैबिनेट। अब देखो कई बार हम लोग ऐसे लूट नहीं उठा पाते ना, तो ऐसे उठा सकते हैं, बंदे दबा देते हैं जानबूझ के भाई ये लूट दूसरे को ना मिल पाए। ठीक है, अब कई लोगों को तो तरीका पता ही नहीं रहता कि भाई ये लूट क्यों नहीं आ रही, सोच लेते हैं कि ग्लिच हो गई, लेकिन ये तरीका होता है गाइस, ऐसे उठा सकते हैं। पापा जी आ गए ऑन वापस।
चलो तो भाई सारी लूट बैग में आ चुकी है, बंदे भी ऑफलाइन जा चुके हैं, बेच भी अपने पास में है। अब पापा जी से पूछ लेंगे एक बार कि बेच का क्या करना है। यार लगभग दो बार बेच आ चुकी है बैग में, लेकिन एक बार तो फेंक दिया था मैं और दोबारा भी शायद अभी तो फेंकनी ही पड़ेगी। ये लो, तो यहीं पे रख दिए मैंने बेच, क्योंकि पापा जी ने भी यही कहा कि भाई देखो बेच तो रख लेंगे बेस में, लेकिन फिर बेस रेड हो जाएगा, तो यहीं पे पटक चलो और बाकी फिर बेच अपने पास में बाद में आ जाएगी। पूरा सर्वर अपने ही हाथ में है, तो इसलिए हम लोग अब जा रहे हैं अपने बेस पर। बेच बाद में लेंगे गाइस, लास्ट में। तो बस यार गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।